हम बनाने जा रहे हैं आलो की कटलिस आलो और खेमा की कटलिस बना रहे हैं अब हम यहाँ पर खेमा लिए रहे हैं अड़ेशो गिराम उसको अच्छे से तेल डाल के भूलींगे अब हम इन मसालों को डाल देंगे इसमें इन मसालों को डाल देंगे इसमें तीन हरी मिर्ची लेकर बारी कट करें हैं ये भी डाल देंगे अब हमारा खेमा अच्छे से तयार हो गया है अच्छे से तयार हो रहा है कटलिस के अंदर आलू के कटलिस के अंदर खेमा भरना बरके बनाना है देस जब बड़स भनेंगे अब खेमा प्यार हो रहा है थोड़े दिर के लिए इस खेमे को गलने के लिए रख देंगे तेल छोड़ने लगा है जबरस भुने गया है अब इसको हम थोड़ा आदी कप पानी दाल के थोड़ा खेमे को गलने के लिए रख देंगे ये खीमा गल के पानी सुखने के बाद लीमू नी चड़ देंगे, ये अब हमारा खीमा अच्छे से सुख गया है, पानी पोरा अब अच्छे से बन गया है, अब उसमें हम आधा लीमू मिचड़ींगे, अब हम इसको आलू को पाँच आलू लेके उबाल के खुरच दिये हैं अब हम इसमें कोत्मीर, विकाली मिर्ची और नम्मक मिला देंगे, मिलाके उसको अच्छे से मियाश करेंगे, हाथ साब धोके उसको मियाश कर लेना, हम आलू को मियाश करके रखेंगे हैं, अब यहाँ पर दो अंडे लिए हैं, उसमें नम्मक और लाल मिर्ची दाल के उसक तो अच्छे से मिला लेना चाहिए अच्छा खीमा अच्छा भर लेना तो टेस्ट बहुत अच्छा आता है ऐसी बना के पूरे रडी कर लेंगे देखिए हमारे कितने जब्रदस बन गया है पूरे कट्डिस हम तयार कर चूके हैं यहाँ पर मिर्ची नमबा कर अंडों को फिल दिया है अब हम उसमें यहाँ पर तवय पर हम तेल डाल दिया हैं दो चमस बड़े चमस से तेल डाल दिया हैं अब हम शलो फ्राइग चलिए अब हम इसमें डीप करके आप इसको यहां पर रख दिंगे एक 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 पिस अब हम ये शलो फ्राइब कर रहे हैं डीप फ्राइब नहीं करना जबरदस बन रहे हैं देखिए इसका कलर भी अच्छा विर्ची नम्मक डाल के इसमें लंडे में तलने से उसको भी प्राइब करना चाहिए अब देखिए कटलीस पूरा बनके तयार हो गई है जबरदस तले गए हैं और अच्छे से बने हैं बहुत खुश्वा आ रही है बहुत ही लजीज बने हैं अब देखिए उसको अब हम तोड़के बताएंगे खीमा इतना अच्छा अंदर से खीमा भी बहुत अच्छा लजीज है जब बरदस कटलीस बन गये हैं आप भी बनाईए अल्ला आफीज